बिस्नुलाहरोहम्हारोहम्हेलोडिये स्टूरेंट्स तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास चंथ एक्रसाइस 8.1 का कुछिन नमर 9 से तो देखो कुछिन नमर 9 में क्या बोल रहा है इन्हे ट्राइंगल अ.फि टमक्रस आज कि बिस्नुलाइ बिस्न स्टूर एइपली निकालने तो निकालना हमें इनकी वैलिउ निकालना है ठीक तो देखो सबसे पहले हमें क्या करने है फिस्सली एक राइट़ एंगल triangle बनाएंगे हम यहां पे सब से पहले तो पर जिसका right angle कहां पर है angle B पर है ठीक है तो मान लेते हैं यह right angle है तो यह हमारा angle B हो गया और इसे मान लेते हैं A यह हो गया C अब देखो इनकी values निकालने के लिए हमें कहाँ चाहिए triangle के sides हमें कहां से पता चलेगा यहां से पता चलेगा, यहां से दो साइड हमें पता चलेगा, देखो फॉर्मॉला फिस्टे वही, पी, बी, पी, एच, एच, बी, एस, सी, टी, यह होगे, टी से टैन क्या होता है, पर्पेंडिकुलर अपन बेस होता है, तो अंगल कौन सा है, अंगल ए है, तो यह वाला angle होगा तो perpendicular कॉंसा होगा इसके opposite side यह वाला होगा ठीके तो यह perpendicular होगा तो perpendicular कितना है हमारी पास one है और base कितना है base यह बनेगा तो यह under root 3 है ठीके यहां से पता चला हमें 10 theta क्या होता है perpendicular upon base होता है तो यहां पे यह perpendicular यह नीचे वाला क्या होगी हमारा डिनोमिनेटर बेस बनी है ठीक है तो देखो सॉल्यूशन हम गिवन जो जो है लिखते हैं यहां पर सॉल्यूशन क्या है हमारे पास गिवन देट 10 of a is equal to 1 upon under root 3 तो यहां से हमने formula से पता किया यहां से यह क्या है यह हमारा perpendicular है और यह क्या हमारे पास base है ठीक है तो यह हो गया अब third side निकालने के लिए क्या करने पड़ेगा हमें पाइथागोरा स्चूरा में प्लाइ करने पड़ेगा तो यूजिंग PGT इन ट्राइंगल ABC वी गेट अगर हम इसमें पाइथागोरा स्चूरा में उस करेंगे तो क्या यह अगा एगा तो यह अगा आएगा एगा रूट 3 का सुकेर प्लस बी सी कि जगे क्या है वन वन का सुकेर तो यह क्या आएगा स्चेर और रूट कैंसल ओगा त्री आएगा थी आएगा प्लस वन तो इस इंपलाइस A C square is equal to कितना आएगा 4 तो this implies A C कितना आएगा square root of 4 square root of 4 कितना आएगा हमारे पास 2 आएगा तो A C is equal to 2 ठीके तो यह आएगा हमारा यह कितना है 2 है हमारे पास A C यह वाला side 2 आएगा अब देखो निकालना क्या हमें यहाँ पर sin A cos C cos A sin C और यहाँ पर भी cos C cos C sin A sin C इसका मलब हमें sin में angle A पर निकालना पड़ेगा और cos में angle A निकालना पड़ेगा और cos में angle C cos angle sin angle C निकालना पड़ेगा तो जो जो हमें यहाँ चाहिए वो निकालते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम value वही put करके देखते हैं ठीक है सबसे पहले हमें क्या चाहिए sign of a चाहिए now sign of a क्या होगा हमारे पास sign a sign तो हमें पता है क्या होता है perpendicular upon high porneus होता है तो यहां से p upon h आएगा लेकिन कहां पे depend करेगा angle पे depend करेगा कि कौन सा perpendicular और कौन सा high porneus बनेगा angle a तो perpendicular 1 और high porneus 2 तो sign a कितना आगे हमारे पास 1 upon 2 आगया similarly sign देखो c भी चाहिए तो sign c अगर हम निकालेंगे तो क्या आएगा sign c sign c formula तो यही रहेगा perpendicular upon high porneus लेकिन देखो यहां पे क्या होगा हमारा angle change हो गया अब angle change होगे यह angle बनेगे angle c यह बनेगे तो इसके opposite वाला perpendicular बनेगा तो यह perpendicular हो गया ठीक और high porneus तो से में ही रहेगा और यह वाला क्या बन गया बेस बन गया है जब angle c ले रहे है तब ठीक है तो क्या होगा यह under root 3 by 2 ठीक sign c आगया similarly cos a निकालते हम cos of a क्या आएगा base upon high porneus b upon h angle कौन सा a तो base क्या हो गया यह high porneus क्या हो गया तो यह आगया root 3 upon 2 similarly cos of c cos c क्या आएगा देखो cos of angle क्या आता है base upon high porneus फिर से वही लेकिन angle change हो गया आप कौन सा angle है c है तो base क्या होगा 1 होगा और high porneus क्या होगा 2 होगा तो यह हो गया 1 upon 2 ठीक है तो यह cos हो गया अब हमें जो जो चाहिए वह सब निकल गया तो first part हम यहां से देखते है क्या है sin of a cos of c plus cos of a sin of c ठीक है is equal to sin a क्या है हमरे पास 1 upon 2 cos c क्या है 1 upon 2 plus cos a क्या है root 3 by 2 into sin c क्या है sin c root 3 by 2 ठीक है यह आगया अब देखो यह कितना आएगा 1 into 1 1 2 2 is a 4 1 upon 4 plus यहां पर root 3 into root 3 numerator को numerator से मैल्टिप्लाइ करने है और denominator को denominator से तो root 3 into root 3 3 आएगा 2 to the root 3 into root 3 क्या होगा root 3 का सुकेर होगा और यह सुकेर हो रूट कैंसल होगी क्या है हमरे पास 3 ठीक है तो यह आगया अब दोनों के नीचे 4 ए तो एलसे हम लेते हैं को सेकंड़ पार्ट क्या है हमारे पास में साइन आ आफ ए शाइन और सी इसी को टूँछ तो हमने वेल्यू निकाल के रखें हैं इसी में पूट करते हैं कॉस ओफ ए क्या है हमारे पास कॉस ए रूट 3 भाई 2 है, cos c क्या है, 1 upon 2 है, पीश में minus है, इसके बाद sin a, sin a क्या है, 1 upon 2 है, और sin c कितना है, sin c root 3 by 2 है, तो यह कितना आएगा, root 3 divided by 4, minus में root 3 divided by 4, तो क्या आएगा, यह 0 के बराबर आएगा, ठीक है, एक positive एक negative आ रहे है, तो यह expression क्या होगी हमारा, 0 के equal होगी है, ठीक है, तो यह था आपका question number 9, अब देखो next question number 10 में क्या हमारे पास, इन triangle PQ और right angle 8Q, PR plus QR is equal to 25 cm, and PQ is equal to 5 cm, determine the values of sin P, cos P, and tan P, हमें एक triangle given है, right angle triangle ठीक है, यहापे बनाते है, उनकी जो given हमें दिया होए उचके साब से, एक right angle triangle, right angle 8Q, Q पर right angle है, ठीक, तो यह Q है, यह P होगया, यह R होगया, ठीक, और इसके बाद बोला हुआ है, PR plus QR is equal to 25, PR तो एक यह होगया, और QR क्यू आर, यह होगया, इन दोनों को मिला कि हमारे पास कितना है, 25 cm है, लेकिन हमें यह पता नहीं कि यह नकाथ कितना है, यह वाल बहुआ कितना है, यह हमें पता नहीं है, दोनों को sum करके, दोनों का side sum करके 25 cm है, and PQ is equal to 5 cm, यह 5 cm है, ठीक है, ठीक है यह वाला साइँ इंच में इन डासा यह संस्पेड हमिन दोनों केशिक्षी यह there थे इन दोनों करेंगे इन पहले सबसे करेंगे नहीं 3 हमिन प्र가지 पर जैनों कर औरो सुन क्या दई 姐म पांपी depressed प्लस qr is equal to 25 cm ठीक यह हमें given है और क्या given है pq is equal to 5 cm है अब देखो let करेंगे कि हम pr कितना है हमारे पास x cm है ठीक है इन दोनों का sum दिया हुआ है तो let करते हैं कि यह कितना हमारे पास x है let pr is equal to x cm यह अगर x है तो इन दोनों का sum कितना था हमारे पास 25 था तो यह क्या हैगा therefore इसमें value put करो pr कितना माना हमने x माना तो x plus qr is equal to 25 this implies qr कितना हैगा x को side shift करते है 25 minus x cm हमने यह x मान लिया तो यह कितना आगया 25 minus x ठीक है अब देखो यह आगे हमारे पास यह 25 minus x आगया और यह कितना माना था हमने x माना था अब तीनों side हमें पता चल गया लेकिन x में पता चल गया तो हम सबसे पहले x की value निकालते हैं कैसे पाइथागोरे स्ट्विरम यूज करके using PGT in triangle PQR we get क्या आएगा PQ sorry PR सुकेर is equal to PQ सुकेर plus QR का सुकेर जही आएगा this implies PR PR हमने क्या माना था X माना था तो यह X सुकेर हो गया is equal to PQ कितना है 5 5 का सुकेर plus QR QR यहां से देखो कितना हागा हमार पास 25 माइनस X तो यह 25 माइनस X का होल सुकेर यह आगया अब देखो क्या हैगा this implies X सुकेर is equal to 5 5 सा 25 प्लस यह क्या होगा A माइनस B का होल सुकेर होगा ठीके तो यहां पर लिखते है A माइनस B का होल सुकेर कितना हाता है A सुकेर माइनस 2 A B प्लस B सुकेर यह यह आता है ठीके और यहां पर देखो A के जगे क्या है 25 है और B के जगे पर क्या हमारा X ठीके तो यह क्या हैगा A सुकेर तो 25 का सुकेर माइनस 2 A B 2 A 25 B क्या है X है ठीके प्लस B सुकेर तो B के हमारा पास X है तो X का सुकेर तो यह क्या हैगा This implies X सुकेर इस इक्वाल टुटी वाइफ प्लस 25 का सुकेर मिन्स 25 इंटू 25 कितना हाता हमारा पास 625 ठीके तो यह 625 माइनस में 25 इंटू 2 कितना हो गया 50X प्लस में एक सुकेर ठीक तो देखो दोनों साइड एक सुकेर है तो यह हमारे क्या हो जाएगा कैंसल आउड होगा और यहां पर कितना हो गया तो दिस इंप्लाइज प्लस 25 तो 650 माइनस में 50 x इस इक्वल टूइस साइड कुछ बचा नहीं तो क्या है जीरो आएगा तो दिस इंप्लाइज हमें क्या निकालने एक सब्सक्राइज निकालने तो 50 को यह उस साइड ले जाओ 50 एक्स किसके बराबर आएगा 650 के बराबर आएगा इस इंप्लाइज एक्स किसके बराबर आएगा 650 एपूं 50 यह 00 कैंसल हो गया 515 तो एक्स किसके बराबर आएगा 13 सेंटिमेटर एक्स हमने क्या माना था देखो पी-عूर मान लेता था पी- आर मिंस हाई-पॉर्ड नीऊस तो यह कितना है घा हमरे पास 13 एग ऑक्राइज टो टोटाल esse और इस साइड का स्व कितना था 25 35 25-13 यहां पर हमने किया था क्त्ना है 25- 35- यहां पर सुझा 1 5000 तो किहना होगा है 12 किसा高श इंटिमिटर होगा एह 13 इंटिमिटर होगा किसे हो चैप defence हो यहां से एप्टी queste होगा इंटे हरे नगा 10 ड्यान माइस 30 है तो अब हमें त्राइंगल के तीनु साइट पता चल गया, ठीक है, तो यह हो गया, दियर फूर, पी आर कितना आगया हमरे पास थर्टीन संटिमेटर, and, क्यू आर इस इक्वल टू कितना आएगा, क्यू आर कितना आगया, ट्वैंटी फाइफ माइनस में थर्टीन, इस इक्वल टू टू संटिमेटर, इस के बाद मोट ऑलै हमें SIN P निकालना है COS P निकालना है टैन P निकालने है, छैंटी पी पर अब यह तो बहुत ही है 완ay양ियों है, ठीक है, फिर से फर्मॉला P, B, P, H, H B, s c t, ये हो गया, ठीक है, आप dेखो, sin p निकालने, siningen क्या होते है, perpendicular upon hypodneuse, now, sin p, is equal to, पर्पेर्पेर्पेर्पेर्पान hypodneuse, थेक है, तो, perpendicular sin p, perpendicular 12 हो गया और hypodneuse, conhe hormone हो गया हमारा 13 हो गया यह कितना हो गया ट्वैल अपॉन थर्टीन ठीक इसी के बाद क्या निकालना है कौस पी निकालना है कॉस ओफ पी क्या होगा बेस अपॉन अपॉट नियुस और अगर हम ठीकर में देखे तो बेस के हमारे पास 5 cm हाई पॉट नियुस कितना है 13 cm तो 5 अपॉन थर्टीन लास्ट में हमें 10P निकालना है 10P कितना आएगा हमारे पास perpendicular upon base आएगा यहां से P upon B अब देखो perpendicular क्या है हमारे पास perpendicular 12 base कितना है 5 cm corresponding to angle P ले रहे हैं ठीक है तो perpendicular 12 और base 5 तो यह जो हमें निकालना था वो यह ठीक है sin P cos P 10P निकालना था यह जो निकालना था वो तो आसान था लेकिन इसमें क्या हमें यह difficult था इसमें triangle के sides निकालना हमें थोड़ा इसमें difficult हो रहा था तो क्या करना है इसमें आपने जो sum दिया हुआ है उसको lead करना एक्स इसी के base आपके book में एक example भी है ठीक है तो यह question important है आपको exam में यह बार बार repeat होता है ठीक है so thank you very much